Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे makhane k laddu. ये देखिए बहुत ही TASTY और सॉफ्ट। आप सभी जानते हैं मखाने के फ़ायदे। मखानों में भरपूर मात्रा में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फाइबर पाया जाता है। तो रेसिपी शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के लाल बटन को क्लिक करें, साथ ही बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं इन्हें बनाना। इसके लिए गैस पर हम एक कढ़ाई रखेंगे, गैस ऑन करेंगे और हाई फ्लेम पे कढ़ाई को गर्म कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच देसी घी और फ्लेम बिल्कुल लो कर लेंगे। अब लो फ्लेम पे हम एक कप ड्राई फ्रूट्स रोस्ट करेंगे। तो ये मैंने काजू और बादाम लिए हैं, वज़न से ये 166 ग्राम है। आप अपनी पसंद के कोई भी नट्स इसमें ले सकते हैं, जैसे अखरोट, पिस्ता। इन्हें लगातार चलाते हुए बिल्कुल लो फ्लेम पे हम रोस्ट करेंगे एक से दो मिनट के लिए। ये देखिए ये रोस्ट हो चुके हैं। तो हम इन्हें एक बोल में निकाल लेते हैं। आप इन्हें ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं, देसी घी को स्किप कर सकते हैं। अब सेम कढ़ाई में इसमें थोड़ा सा देसी घी है तो इसमें मैं तीन बड़े चम्मच किशमिश को भी रोस्ट कर लूँगी। ये बहुत ही जल्दी रोस्ट हो जाती है, तो इसे चार से पाँच सेकंड के लिए हम बिल्कुल लो फ्लेम पे रोस्ट करेंगे। तो इसे रोस्ट कर लेते हैं हम। ये देखिए ये अच्छे से रोस्ट हो चुकी है, तो इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब सेम कढ़ाई में मैं डालूंगी दो बड़े चम्मच देसी घी और मखानों को रोस्ट कर लेंगे ताकि वो भी अच्छे से क्रंची हो जाएं। तो मखाने मैंने लिए चार कप, ये वज़न से 160 ग्राम है। तो इन्हें रोस्ट कर लेंगे। मखानों को भी आप ड्राई रोस्ट कर सकते हैं। तो इन्हें मीडियम फ्लेम पे हम तीन से चार मिनट के लिए लगातार चलाते हुए रोस्ट करेंगे जब तक ये अच्छे से क्रंची नहीं हो जाते। ये देखिए तोड़ के देखते हैं, ये देखिए ये कितने क्रंची हो चुके हैं। तो हम इन्हें एक बोल में निकाल लेते हैं। इस बोल में निकाल लेते हैं। ये देखिए मैंने निकाल लिए। अब हम इन्हें ग्राइंड करेंगे। तो ये देखिए काजू और बादाम ठंडे हो चुके हैं। तो ये मैंने मिक्सी का जार लिया है ग्राइंड करने के लिए। तो इसमें थोड़े से ये सारे डाल लेंगे हम और इन्हें दरदरा सा ग्राइंड करेंगे। बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाना है हमने इनका। आप चाहें तो इन्हें एक जिप लॉक बैग में डालकर बेलन से भी क्रश कर सकते हैं। तो इसका ढक्कन लगा लेते हैं और इन्हें दरदरा सा ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखिए मैंने बिल्कुल दरदरा सा ग्राइंड किया है। इन्हें एक बोल में निकाल लेते हैं।
ये मैंने सारे निकाल लिए। अब सेम जार में हम मखानों को भी ग्राइंड करेंगे। तो ये ज़्यादा है तो हम बैचेस में, दो बैचेस में इन्हें ग्राइंड करेंगे और इन्हें भी हम बिल्कुल दरदरा सा ग्राइंड करेंगे। तो मिक्सी के जार को, मिक्सी को हम क्या करेंगे, पल्स मोड पे एक से एक से दो बार तक चलाएँगे बस, और ये दरदरे से ग्राइंड हो जाएँगे। ढक्कन लगा लेते हैं। ये देखिए, मैंने बिल्कुल दरदरे से ग्राइंड किए हैं ये। आप चाहें तो इन्हें जिप लॉक बैग में डालकर बेलन से भी क्रश कर सकते हैं। इन्हें भी हम सेम बोल में निकाल लेंगे और बचे हुए मखानों को भी हम ग्राइंड कर लेंगे। दरदरा सा ग्राइंड करने से क्या होता है कि जब हम लड्डू खाएँगे तो उसकी बाइट मुँह में आएगी तो वो बहुत ही TASTY लगती है। ये देखिए, इन्हें भी मैंने दरदरा सा ग्राइंड कर लिया। इनका फाइन पाउडर बिल्कुल भी नहीं बनाना है, तो इन्हें हम बोल में निकाल लेते हैं। अब हम गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें आधा कप नारियल का बुरादा लो फ्लेम पे रोस्ट करेंगे। ये 62 ग्राम्स है। तो इस तरह लगातार चलाते हुए एक से दो मिनट तक हल्का सा इसे रोस्ट कर लेंगे। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। ये मैंने आधा कप लिया था, 62 ग्राम्स। अब हम कढ़ाई रखेंगे और इसमें डालेंगे डेढ़ कप गुड़ पाउडर। आप गुड़ भी ले सकते हैं, तो उसे आप ग्रेट कर लें या क्रश कर लें। तो ये वज़न से 256 ग्राम है। अब हम इसमें एक कप पानी डालेंगे। ये 250 ml है और इसे अच्छे से इसमें मेल्ट कर लेंगे मीडियम फ्लेम पे। हमने इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ अच्छे से ये मेल्ट हो जाए इसमें, इतना ही पकाना है। गुड़ इसमें हमने एक छोटा चम्मच इलायची का पाउडर डाला है, इससे बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा। अब हमने ये जो ड्राई फ्रूट्स और मखाने क्रश करके रखे थे ना, दरदरे से ग्राइंड करके इन्हें थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे और मिक्स करते जाएँगे। ये देखिए, इस तरह से मिक्स करते जाएँगे। गुड़ पाउडर को शक्कर भी कहा जाता है और कई स्टेट्स में गुड़ पाउडर की जगह चीनी को शक्कर कहा जाता है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। तो ये मैंने गुड़ पाउडर लिया था, ये हर ग्रॉसरी स्टोर पर आपको आसानी से मिल जाएगा। साबुत गुड़ भी आप ले सकते हैं, उसे ग्रेट कर लें या क्रश कर लें। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। इस तरह से लगातार चलाते हुए फ्लेम अभी मैंने लो रखी है। किशमिश को भी ऐड कर लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, गुड़ के syrup को हमने ज़्यादा नहीं पकाया था, बस गुड़ जब उसमें अच्छे से मेल्ट हो गया तो हमने ये सारी चीज़ें इसमें ऐड कर दी थी। अब ये काफ़ी गाढ़ा हो चुका है और काफ़ी कंबाइन हो गया है, तो हम इस गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे एक बोल में निकाल लेंगे। ये अभी काफ़ी गर्म है, जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो हम इसके लड्डू बनाएंगे।
ये देखिए, पाँच मिनट बाद ये हल्का ठंडा हो चुका है। इसे मैं छू पा रही हूँ तो थोड़ा सा पोर्शन हाथों में लेंगे लेमन साइज़ और इसे प्रेस करते हुए इस तरह से बॉल सी बनाएँगे, लड्डू की शेप देंगे। और ये देखिए कितनी ईजिली ये बन गया। इसे प्लेट में रख लेते हैं। एक और दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखिए, छोटे या बड़े आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग बना सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से बनाएँगे। ये देखिए कितनी इजीली बाइंड हो गए। इसमें हम, उफ्स, ये तो मेरे हाथ से गिर गया। इसे प्लेट में रख लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से मैं सारे makhane ke laddu रेडी कर लूँगी। इन्हें लोटस सीड भी कहा जाता है। ये बहुत ही हेल्दी होते हैं हमारे लिए। लो कैलोरी फ़ूड होने के साथ ये वेट लॉस में भी हेल्प करते हैं, बीपी और शुगर को भी कंट्रोल करते हैं। इसमें जो प्रोटीन होती है ना, वो ईजिली डाइजेस्टिबल होती है। इसे एक एंटी एजिंग फ़ूड भी कहा जाता है। तो जो बच्चे ड्राई फ्रूट्स नहीं खाते, उन्हें आप इस तरह से लड्डू बना कर देंगे तो वो बहुत खुशी से खाएँगे। आप ज़रूर इस रेसिपी को एक बार घर पे ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएँगे। ये देखिए, makhane ke laddu हमारे रेडी हैं। आप ज़रूर इन्हें एक बार घर पे ट्राई करें। रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स में लिखकर बताएँ। Thanks for watching.